नमस्कार, महाराष्ट्र और दिल्ली से जो भी तस्वीरें आ रही हैं वो विचलित करने वाली हैं। महाराष्ट्र में अकेले संतानवे हज़ार से ज़्यादा मरीजों की संख्या हो चुकी है। दिल्ली में अगर हम बात करें तो सैंतीस हज़ार से ज़्यादा मरीजों की संख्या हो चुकी है और उत्तर प्रदेश में लगभग बारह हज़ार से ज़्यादा कोरोना मरीजों की संख्या हो चुकी है। लेकिन बार बार उत्तर प्रदेश सरकार से सवाल किया जाता है और कंपैरिजन किया जाता है, लेकिन ज़मीनी हकीकत यह है कि दिल्ली और महाराष्ट्र में बिल्कुल स्थिति गंभीर है। इस विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ बनारस के घाट पर कुछ लोग जुड़े हैं। व्यास जी, सादर प्रणाम आपको। जिस तरीके से तस्वीरें वहां से आ रही हैं, आंकड़े वहां पर आ रहे हैं, लगातार उत्तर प्रदेश सरकार से सवाल पूछा जा रहा है, लेकिन दिल्ली की सरकार वहां की ज़मीनी हकीकत क्यों नहीं बयां कर रही है? कभी वो ये कहते हैं कि नहीं हमारे पास तीस हज़ार बेड तैयार हैं, कभी वो ये कहते हैं कि नहीं आने वाले समयों में लाख मरीजों की संख्या हो जाएगी, लेकिन हमारे पास बेड नहीं उपलब्ध हैं। क्या कहेंगे महाराज जी?
हर हर गंगे। मैं कहना चाहूँगा, वर्तमान में दिल्ली में जो केजरीवाल सरकार है वह दिल्ली अनवरत काल से कई वर्षों से सदियों से झेलती आ रही त्रासदी के मध्य में एक अभाव स्वरूप में लाई गई सरकार है केजरीवाल सरकार। अभाव में जो भी कोई व्यक्ति आता है वह बातें, उसकी स्टेटमेंट भी अभावपूर्ण होती हैं। सरकार का काम है दायित्व निभाना, सरकार का काम है किसी भी विषम परिस्थितियों को क्षणात रोक देना। यदि आप रोकने के कार्य को न करके आप दूसरा, दूसरे के ऊपर दोषारोपण कर रहे हैं, यह अनर्थ है, यह पापकारी है। केजरीवाल सरकार से मैं निवेदन करूंगा, वर्तमान भारत की जो स्थिति है, वैश्विक महामारी जो पूरा राष्ट्र झेल रहा है, इस राष्ट्र के अंतःकरण में आप घुसें, दिल्ली के जनता के बीच में घुसें, पहले अपने जनता को बचाइए, व्यवस्था करिए। आप रोएंगे यह नहीं चलेगा। करोड़ दस करोड़ प्रति दिन के हिसाब से विज्ञापन आप करते हैं और वेंटिलेटर नहीं करते हैं। यह केवल और केवल अवसादपूर्ण में दिया गया बयान है। इसलिए मैं निवेदन करूंगा केजरीवाल सरकार से, आप जनता के हित में वार्तालाप करें, अन्य सरकारों को न देखें, अन्य सरकारों को देखकर आप दोषारोपित न करें।
देखिए, लॉकडाउन की अगर हम बात कर ली जाए तो बेहतर तैयारी के लिए भी ये समय आवश्यक रहा और एक उदाहरण पेश किया गुजरात की सरकार ने, जिन्होंने चीन से भी पहले लगभग 10 दिनों में ही जो है 2200 बेड तैयार उन्होंने किए। बहुत ही अच्छी उन्होंने तैयारी उस पर की। क्यों दिल्ली सरकार, महाराष्ट्र की सरकार ने उन्होंने इस पर नहीं विचार किया और उन्होंने अपना ध्यान केवल और केवल विज्ञापन पर लिया, जबकि आवश्यकता वहां पर ज़्यादा थी?
देखिए, राज्य सरकार का दायित्व होता है कि अपने जनता का निर्वहन करे, जनता के साथ मिलकर रहे, जनता के हितों का ध्यान रखे। केजरीवाल सरकार, वर्तमान में जो दिल्ली सरकार है, वह आगामी और दस वर्ष में कैसे राज्य कर सकता हूं, इस पे ध्यान दिया है। गुजरात सरकार ने दस अपने रोगियों को देखते हुए, कोरोना के मरीजों को देखते हुए जो विकास किया, वह उनके हित के लिए विकास किया, राजनीतिक प्रोडंडा के लिए विकास नहीं किया। इसलिए केजरीवाल सरकार मनुष्य के जीवन से खिलवाड़ न करें, यथाशीघ्र अपने अनर्गल खर्च कर रहे विज्ञापनों को रोकें, अनर्गल सुख भोग रहे पैसों को रोकें और सीधे सीधे दिल्ली में जितना उन्हें आंकड़ा है, पहले तो आंकड़ा वो निकाल कैसे रहे हैं ये समझ में नहीं आ रहा है, फिर भी लग रहा है कि इतना आंकड़ा मेरे दिल्ली में होने जा रहा है तो उसका यथाशीघ्र व्यवस्था करें, तभी आप रहेंगे, अन्यथा मुझे नहीं लग रहा है कि अभी कार्यकाल आप पूर्ण कर पाएंगे।
बड़ी विडंबना है कि पाकिस्तान जो कि हमारा कट्टर दुश्मन है, उसने भी उत्तर प्रदेश सरकार की गुरुजी जमकर तारीफ की, लेकिन बार बार उत्तर प्रदेश में राजनीतिक पार्टियां जो है सक्रिय हो जा रही हैं। अगर हम बात कर लें तो क्षेत्रीय दलों के साथ राष्ट्रीय पार्टियों ने भी आलोचना की है उत्तर प्रदेश सरकार की। प्रियंका गांधी वाड्रा, राहुल गांधी लगातार हमलावर हैं कि नहीं जो है कि यहाँ पर जमीन पर उत्तर प्रदेश सरकार का कोई काम नहीं दिखाई दे रहा है।
इस विषय में मैं यही कहूँगा कि होनहार वीरवान के होत चीकने पाद, विकास देखकर सब धराशायी हो रहे हैं और जो विपक्षी पार्टियां जो बिल्कुल अवसादपूर्ण होकर बोल रही हैं, उनको देखकर लगता है हमें अपनों ने लूटा, गैरों में कहा दम था। इस स्थिति में इस प्रकार का बयान देना है। विपक्ष के लोगों को साथ आने चाहिए। साथ आकर अगर आपको लग रहा है कि मेरे कुछ बोलने से विकास हो सकता है, रोग समाप्त हो सकता है, कोरोना नष्ट हो सकता है, आप राजनीति मत करिए। वर्तमान भारत की जनता, उत्तर प्रदेश की जनता इतनी शिक्षित हो चुकी है कि आपके एक एक नियति को और नीति को जान रही है, समझ रही है। आने वाले चुनाव में भुक्तभोगी हो जाएंगे, इसलिए सबको छोड़ करके रही बात प्रियंका जी और राहुल गांधी की और कांग्रेस पार्टी की, तो मुझे लगता है कि वर्तमान भारत में कोई भी अभी इन पार्टी और इन दोनों के ऊपर बोलने से कतराएगा और मैं भी नहीं चाह रहा हूं कि अपने वाणी को यहाँ पवित्र करूं उनके ऊपर बोलने पर, क्योंकि इनका एजेंडा रहा, इनकी पार्टी की नीति रही कि अहर्निश इस विषम परिस्थिति में भी वह राजनीति करने से चूकते नहीं हैं। इसलिए राजनीति करके सर्व जनता के सभी समाज को एकत्रित करने का कार्य करें और इस रोग को दूर करने का निदान करें।
गुरुजी एक सवाल और कि लॉकडाउन में भी अगर बात कर ली जाए तो विकास कार्यों को भी योगी सरकार ने तवज्जो दिया है। उन्होंने करोड़ रोजगार देने की भी बात वो कह रहे हैं कि नहीं, जो जो भी श्रमिक आए हैं उनको मनरेगा के माध्यम से रोजगार दिया जाएगा और जो भी उनकी विकास परियोजनाएं हैं, काशी में भी हम लोगों ने देखा तो अभी कुछ दिन पहले ही वो भगवान काशी विश्वनाथ धाम के लिए जो वहाँ पर आए थे, सारी योजनाओं को उन्होंने बड़े करीब से देखा। लेकिन बार बार उनसे सवाल, जो योगी सरकार से सवाल किया गया कि नहीं जो है कि आपका यहाँ पर काम नहीं दिखता। और एक बात और मैं आप सबसे कहना चाहूँगा कि अभी कुछ दिन कुछ देर पहले ही बम से उड़ाने की धमकी भी दी गई थी, जिस तरीके से एक खबर यहाँ पर आ रही है, क्या कहेंगे उस पर आप?
देखिए, प्रतिभावान व्यक्तियों से डर सबको रहता है, ऊंचाइयों पर बढ़ रहे व्यक्तियों से सबको डर होता है। वर्तमान में जो मुख्यमंत्री योगी जी हैं, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और योगी जी के मुख्यमंत्री की तुलना नहीं कर जा, की जा सकती है। मैं एक और निवेदन करना चाहूँगा, उत्तर प्रदेश राज्य है अपितु इसे देश की तरफ देखा जाता है, इतना विशाल जनसमूह है और इस जनसमूह को काबू में कर लेना, क्राइम को रोक देना, विकास कर देना, संपूर्ण क्षेत्रों में विकास करना, रोजगार देना, और ये भी केवल बोल कर नहीं देना, बिल्कुल दिखा कर देना। योगी जी इस लॉकडाउन में सबसे अधिक कार्य करने वाले मुख्यमंत्री हैं। तो सबको डर बना हुआ है, डर तो अपनों को भी इनके बना हुआ है कि इनके विकास को देखकर कहीं यह न आगामी आने वाले दूरदृष्टि के देख रहे हैं, और होना चाहिए, ऐसे लोगों का स्वागत करते हैं। तो जो विपक्ष के लोग आरोप कर रहे हैं वह केवल योगी जी की प्रतिभा को देखकर आरोप कर रहे हैं। उन्हें डर है योगी जी से कि कहीं की प्रतिभा बढ़ती गई तो हम लोग नष्ट हो जाएंगे।
बार बार बात कर ली जाए तो महाराज जी, एक समुदाय को योगी आदित्यनाथ खटकते क्यों हैं, क्या उनसे दिक्कत रहती है? अभी देखिए कुछ देर पहले ये खबर आ रही है कि बम से उड़ाने की धमकी कुछ दिन पहले दिया गया था, फिर अभी आ रही है कि लगातार धमकी दी जा रही है, जबकि साफ तौर पर धरातल पर दिखाई दे रहा है कि सबको एक साथ लेकर वो चल रहे हैं।
भारत हिंदुस्तान सनातनियों का देश है, सनातन धर्मावलंबी ही इस देश के मूल निवासी हैं। एक समुदाय जिसे कह रहे हैं वह सात्विक सरकार से डर रही है, योगी सरकार से डर रही है। अपितु योगी सरकार सभी को एक साथ देख रहे हैं, एक नज़र से देख रहे हैं, सबका विकास कर रहे हैं। लेकिन जो एक समुदाय जिनके आका यहाँ नहीं अपितु अन्य देशों में बैठ करके बात करते हैं, अन्य देश के इशारे से कर सकते हैं, मूर्ख से नास्ति औषधम, मूर्खों की कोई दवा नहीं होती है। तो ऐसे मूर्ख जो समुदाय में पाए जाते हैं, शिक्षा को छोड़ चुके हैं और केवल और केवल चोरी हत्या पाप ही जो अपना एजेंडा बना चुके हैं, ऐसे लोग को योगी जी खटकते हैं, खटकते रहें, लेकिन हमें चिंता नहीं उनकी, चिंता नहीं करनी चाहिए। योगी सरकार परिपूर्ण है, चाहे बम से करिए, वह अलमस्त रहते हैं, मलमस्त रहते हैं, अलख निरंजन वाले संत हैं, मुख्यमंत्री हैं, उन्हें पता है कि जो सामने आएगा वह चूर चूर हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा, और वह डर कर केवल देते हैं बयान। ऐसा नहीं कि कोई सामने आ सकता है, और डर कर देने वाले बयान बस चूहे की तरफ बिल में दुबके रहेंगे, बैठे रहेंगे, सामने कोई नहीं आ सकता है। इतनी परिपूर्ण सरकार है योगी जी की सरकार।
देखिए, एक सवाल सीधा है कि एक समुदाय को बार बार उत्तर प्रदेश सरकार के जो माननीय मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ बराबर क्यों खटकते रहते हैं, क्यों डर बना रहता है उनसे?
देखिए, जहाँ तक योगी जी इसलिए खड़कते हैं, वो एक संत हैं। एक कोई भी राजनीतिक पार्टी कोई पच नहीं रहा है कि इस उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में एक संत कैसे राज कर ले रहा है। सबसे बड़ा दिक्कत यहाँ इन पार्टियों को ये है। और योगी जी खाली कहते नहीं हैं, वो धरातल पे कार्य कर रहे हैं। आप लॉकडाउन के बीच में ही देखिए, सारे मुख्यमंत्री अपने घरों में बैठे हैं, अपने मुख्यमंत्री आवास में बैठे हैं। योगी जी दौरे पे दौरा किए जा रहे हैं, निर्णय ले रहे हैं, उसका परिणाम इनके सामने है। जनता यहाँ की सुरक्षित महसूस कर रही है। यहाँ मनरेगा के तहत अभी हम गांव से आए हैं, मनरेगा के तहत वहाँ भी लोग को रोजगार काफ़ी दिया जा रहा है और लोग कार्य कर रहे हैं।
जी।
उत्तर प्रदेश में बाहरी लोग भी काफ़ी ज़्यादा आ गए हैं, वो भी अपने यहाँ रह के जीवन यापन कर रहे हैं। तो ऐसे मुख्यमंत्री को विरोध नहीं करना चाहिए, हमें समर्थन करना चाहिए कि और अच्छा कार्य करें, हमारे खासतौर पे उत्तर प्रदेश का प्रगति हो। यदि उत्तर प्रदेश का प्रगति होगा तो इस देश का प्रगति होगा।
बात कर ली जाए दिल्ली में तो शमशान घाट पर लंबी लाइन लग चुकी है और उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा लोग यहाँ पर आए। महाराष्ट्र से बात कर लें, दिल्ली से बात कर लें तो बाकी राज्यों से बात कर रहे हैं, लेकिन स्थिति और आंकड़ों की बात कर ली तो स्पष्ट दिखाई देता है कि बेहतर तैयारी रही उत्तर प्रदेश सरकार की बाकी राज्यों के मुकाबले में। केवल आरोप प्रत्यारोप यहाँ पर करता रहा विपक्ष, क्या तैयारियां रही उनकी जमीन पर?
देखिए, वर्तमान समय जो चल रहा है ये किसी भी राजनीतिक दल को आरोप और प्रत्यारोप का समय नहीं है। भारत में ही नहीं अपितु तो विश्व में जो महामारी आई है, सभी सरकारों को मिलकर, चाहे विपक्ष के नेता हों चाहे पक्ष के नेता हों, उनको बैठ के एक सलूशन निकालना चाहिए और व्यवस्था करनी चाहिए। जहाँ तक आप सवाल कर रहे हैं उत्तर प्रदेश का, तो उत्तर प्रदेश, दिल्ली और महाराष्ट्र की कोई तुलना ही नहीं की जा सकती। उत्तर प्रदेश की आबादी लगभग 25 से 26 करोड़ है, 22 करोड़, 22 करोड़ के रिकॉर्ड में है, 22 करोड़ से ज़्यादा ही है।
बाईस करोड़ लगभग बाईस। ज़्यादा थोड़ा सा हाँ जी।
और दिल्ली या महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश का आधा भी नहीं है और दिल्ली तो चौथाई भी नहीं है। और सबसे ज़्यादा लोग इस देश में यदि कहीं आए तो उत्तर प्रदेश में आए। उत्तर प्रदेश के वर्तमान जो माननीय मुख्यमंत्री जी हैं योगी जी, वो केवल मीडिया में आके बयानबाजी नहीं कर रहे हैं, धरातल पे कार्य कर रहे हैं। लगभग उन्होंने अपने कोई ऐसा जिला नहीं होगा जो इस लॉकडाउन के अंदर उन्होंने दौरा ना किया हो। वर्तमान धरातल पे जो निर्णय ले पा रहे हैं वो ले रहे हैं, उसका प्रत्यक्ष उदाहरण, अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। उत्तर प्रदेश में लगभग बारह हज़ार केस हैं और जिसमें लगभग सात हज़ार केस स्वस्थ हैं।
जी। हम्म।
यहाँ हाँ यहाँ पे लगभग केसेज आप मानेंगे पाँच हज़ार से छः हज़ार रिकॉर्ड के हिसाब से, क्योंकि उसमें स्वस्थ की जो स्वस्थ होने का चांस है वो काफ़ी बढ़ा है।
स्वस्थ होने की भी जो है कि संख्या ज़्यादा है यहाँ पे। हम्म जी जी जी
और दिल्ली और मुंबई, मुंबई में लगभग एक लाख के आसपास केस होने वाले हैं और दिल्ली में भी काफ़ी संख्या में लोग बढ़ रहे हैं। ये खाली आप बैठ के एक जगह रूम में आरोप प्रत्यारोप मीडिया के सामने करेंगे उससे देश नहीं चलेगा, ना ही ये आप कोरोना पे जीत पाएंगे। आपको धरातल पे कार्य करना होगा। और उत्तर प्रदेश की सरकार को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि माननीय योगी जी ने धरातल पे कार्य किया और उसका रिजल्ट उत्तर प्रदेश की जनता को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश में आज लगभग सारे जिले खुले हैं, यहाँ पे व्यवस्थाएं भी सामान्य रूप से लोग का जीवन यापन भी चल रहा है, कोई कठिनाई नहीं है।
जी।
तो इससे दिल्ली की सरकार को या महाराष्ट्र की सरकार को सीख लेना चाहिए, यदि आवश्यकता पड़े तो परामर्श लेना चाहिए कि क्या निर्णय और लिए जा सकते हैं जिससे जनता का यहाँ पे सर्वप्रथम जो है जनता की सुरक्षा सर्वोपरि होना चाहिए। चाहे वो दिल्ली सरकार हो, महाराष्ट्र सरकार हो, उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो, कहीं की भी हो, जनता को पूर्ण रूप से यहाँ पे सुरक्षा मुहैया कराई जानी चाहिए।
बिल्कुल सही बात कहा कि जनता जनार्दन सर्वोपरि है। और एक बहुत धन्यवाद आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो उम्मीद यही है कि यहाँ पर सियासत से उठकर आम जनता के बारे में सोचा जाएगा, तभी इस महामारी पर हम विजय प्राप्त कर सकेंगे। फिर आप सबसे मुलाकात होगी, अपना बहुत ख्याल रखें। नमस्कार।